Hello dear students, welcome to my channel. Class twelfth का सेट डी का जो अपना प्रैक्टिस पेपर है वो भी पेंडिंग था, तो आज के video lecture में मैं इसका सॉल्यूशन कराऊंगी। इससे पहले सेट ए बी सी या हम कह सकते हैं प्रैक्टिस पेपर नंबर वन, टू और थ्री, और साथ में ही आपका samplepaper और साथ में ही आपके दो प्री बोर्ड के पेपर्स मैं ऑलरेडी सॉल्व करवा चुकी हूँ और लास्ट ईयर के पेपर्स के सॉल्यूशन मेरे चैनल पर अवेलेबल हैं। तो प्रिपरेशन के लिए बहुत सारा मटेरियल आपके पास ऑलरेडी है। कई बच्चे सुपर फास्ट रिवीजन के लिए बोल रहे हैं, टाइम निकलता है तो मैं श्योरली आपके लिए बनाऊंगी, नहीं तो आप लास्ट ईयर वाले सुपर फास्ट रिवीजन, दो सालों के सुपर फास्ट रिवीजन वीडियोस हैं, उनसे भी आप अपनी प्रिपरेशन कर सकते हो। बस उसमें जो डिलीटेड पार्ट है उसको आपने छोड़ देना है, वो तो आपको देखते ही पता लग ही जाएगा, बाकी सारा वही है, ठीक है ना। तो चलिए जल्दी से स्टार्ट करते हैं सेट डी का अपना Solution Practice Paper मार्च 2024 के लिए। ये आपका पेपर कोड है, इंस्ट्रक्शंस हम सबको पता हैं, उन पर हम टाइम नहीं लगाएंगे, सीधा Section A पर आ जाते हैं जिसमें एक एक नंबर के 20 क्वेश्चन हैं। Let R be the relation in set R, means capital R, bold R है तो रियल नंबर्स का सेट है, और रिलेशन आर इस तरीके से है कि वो ए बी है कि A is less than equal to B square, यानी जो पहले वाला नंबर है पेयर में ए, वो दूसरे वाले के स्क्वायर से या तो बराबर है या उससे छोटा है। Choose the correct answer. चार ऑप्शन आपके सामने हैं। तीन कोमा एक को ले लो, इसको तो तीन ही रखो और एक का स्क्वायर करो तो तीन एक के स्क्वायर से छोटा नहीं होता, तो ये आंसर नहीं आएगा। फाइव कोमा जीरो लोगे तो पच्चीस भी जीरो के स्क्वायर से छोटा नहीं होता, पच्चीस नहीं पाँच, पाँच ले लो, पाँच मतलब नंबर को तो एज it is लेना है और दूसरे का स्क्वायर लेना है, लेकिन ये भी उससे छोटा नहीं होता, ठीक है। तीसरा ऑप्शन है फोर कोमा थ्री, चार जो है वो तीन के स्क्वायर से छोटा हो या बराबर हो, तो हाँ ये सही आ रहा है कि जो चार है वो तीन के स्क्वायर से छोटा आ रहा है। तीन का स्क्वायर कितना होता है नौ, तो चार जो है वो नौ से छोटा आ रहा है, तो ये हमारा आंसर है। और नौ, choose the correct answer, नौ जो है वो छोटा है दो के स्क्वायर से, तो ये भी नहीं है, तो ये गलत है, तो हमारा जो करेक्ट आंसर है वो ऑप्शन नंबर सी आ जाएगा। क्लियर हो गया कैसे हमने चूज किया। सेकंड क्वेश्चन पे आ जाओ, cos inverse cos thirteen pi by six, एक सिंपल सी आइडेंटिटी आपने याद रखनी है, ये x के इक्वल होता है अगर x की वैल्यू जीरो टू पाई के क्लोज्ड इंटरवल में लाई करती हो, लेकिन ये thirteen pi by six pi से कम नहीं है, तो यहाँ पर आपको अपनी आइडेंटिटी लगानी पड़ेगी और इस एंगल को पाई से लेस लाना पड़ेगा। तो मैं इसको लिख सकती हूँ दो पाई जमा पाई बटा छः, ठीक है भाई, छः दूनी बारह और एक तेरह बटे छः हो गया। क्लियर हो रही है मेरी बात? और cos of two pi plus theta होता है कॉस थीटा, तो ये बन जाएगा cos inverse cos pi by six इस आइडेंटिटी को यूज करके। और ये एंगल 180 से कम है तो ये आइडेंटिटी लगाकर कॉस इनवर्स से कॉस कैंसिल हो जाएगा और केवल पाई बाय सिक्स आ जाएगा। थर्ड पे आ जाओ, ए दे रखा है cos alpha minus sine alpha, sine alpha cos alpha, तो आपने ए डैश ए बताना है, तो मैं यहाँ ए डैश ए लिखती हूँ और फिर ए का डैश लिखते हैं हम। सभी सेट में मिलते जुलते से क्वेश्चन है। अगर इस तरह का पेपर आपका फाइनल में सेट होता है तो आपके पूरे मार्क्स आने चाहिए, है ना। तो ये तो ए का ट्रांसपोज कर दिया, भाई ये ए था ना, ट्रांसपोज किया तो मैंने रो को कॉलम में और कॉलम को रो में बदल दिया। और अब मैं यहाँ ए लिख रही हूँ, cos alpha sine alpha minus sine alpha और कॉस अल्फा, मल्टीप्लाई कर दो बस, और अपना आंसर देख लो क्या आ रहा है। फर्स्ट रो को फर्स्ट कॉलम से करेंगे तो cos square alpha plus sine square alpha, फिर फर्स्ट रो को सेकंड कॉलम से minus cos alpha sine alpha plus cos alpha sine alpha और minus sine alpha second row second row first column, है ना। अब तो एंड चल रहा है सेशन का, अगर आपको मल्टीप्लिकेशन भी नहीं आती है तो फिर आप कर नहीं पाओगे। प्लस कॉस स्क्वायर अल्फा, अब sine square plus cos square one होता है, इससे ये कट के जीरो, ये भी जीरो और ये वन, तो ये आइडेंटिटी मैट्रिक्स बन गया। करेक्ट आंसर देख लो क्या है अपना, चार ऑप्शन दे रखे हैं, ये ए ऑप्शन में आई दे रहा है, तो ये हमारा करेक्ट आंसर आ जाएगा। अब चलते हैं फोर्थ क्वेश्चन पर। If A is an invertible matrix of order two then determinant A inverse. देखो ए इनवर्स का डिटर्मिनेंट और डिटर्मिनेंट ए का इनवर्स बराबर होता है, ठीक है। तो इसको मैं लिख सकती हूँ one by determinant of A, यानी कि one by determinant of A. तो हमारा जो करेक्ट आंसर है वो ऑप्शन बी आ जाएगा। फिफ्थ पे आ जाओ, if the vertices of a triangle are this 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 then by using determinants its area is. Her set में ये क्वेश्चन आया है। एरिया ऑफ ट्रायंगल हो जाएगा one by two determinant of three eight one minus four two one five one और वन, और इसकी जो पॉजिटिव वैल्यू आएगी वो आपने यहाँ लेनी है, ये ध्यान रखना है। तो वन बाय टू बाहर, इसको डिटर्मिनेंट को ओपन करोगे तो फर्स्ट रो से मैं कर रही हूँ, तो three into two minus one minus eight वाली रो और कॉलम चला गया तो माइनस फोर माइनस फाइव और plus one into minus four minus ten. Calculation देख लेंगे हम एक बार ध्यान से। टू वन जा टू और इससे करोगे थ्री माइनस एट और ये माइनस नाइन और माइनस का ये आ गया fourteen. One by two three plus नौ आठ बहत्तर घटा चौदह वन बाय टू ये हो गया पिचहत्तर घटा चौदह, पाँच में से चार, sixty one by two square units आ जाएगा, आ, जो कि आपका ये वाला ऑप्शन है। ये पहले भी रिपीट हो चुका है क्वेश्चन हमारे किसी ना किसी सेट में। सिक्स्थ पर आ जाइए। अगर y हमारा x स्क्वेयर लॉग x है तो डबल डेरिवेटिव निकालो। Y है x square log x, first derivative क्या होगा, x square as it is, log x की one by x, log x as it is, x square की दो एक्स, इस x से ये x कट जाएगा और जो y डैश है बच्चे वो आ जाएगा x plus two x log x। ठीक है, फिर से डिफ्रेंशिएट करो तो ये x का तो डेरिवेटिव वन हो जाएगा, two x as it is, log x का हो जाएगा वन बाई एक्स और two log x as it is और x का हो जाएगा वन। यहाँ इससे ये कट जाएगा, टू बचेगा, टू और वन को ऐड करोगे तो three plus two log x आपका आंसर आना चाहिए, जो कि आपका ऑप्शन ए है। आगे बढ़ते हैं, सेवन्थ पे आ जाइए। हिंदी में नहीं लेंगे, इंग्लिश में लेंगे। The anti derivative, anti derivative का मतलब बार बार मैं बता चुकी हूँ, इंटीग्रेशन से मतलब होता है, तो स्टेटमेंट हम राइट कर लेते हैं। ये है x square plus three x plus four by root x. अब इस रूट एक्स को मैं यहीं पर चेंज कर दूं तो ये एक्स की पावर वन बाई टू है। अब हर टर्म के नीचे ले आओ अपना x की पावर वन बाई टू, सेपरेट कर दो और x की पावर n वाला इंटीग्रेशन का फॉर्मूला यहाँ पर अप्लाई कर दो। तो ये हो जाएगा x is to power two minus one by two है ना, तो ये हो जाएगा थ्री बाई टू और ये हो जाएगा x power one by two और ये हो जाएगा x power minus one by two d x. अब आपको केवल एक फॉर्मूला याद रखना है कि x raise to power n की इंटीग्रेशन होती है x raise to power n plus one by n plus one plus में सी। बस इसको यहाँ अप्लाई करो और सॉल्व कर दो। तो ये तो हो जाएगा x raise to power five, थोड़ा लंबा है एक नंबर के हिसाब से, ये हो जाएगा x raise to power three by two by three by two और ये हो जाएगा x raise to power one by two plus c. उल्टा कर दो सबको, आ, उल्टा करोगे यहाँ तो ये थ्री से थ्री कैंसिल हो जाएगा, ये हो जाएगा two by five x raise to power five by two plus two x raise to power three by two, ये टू ऊपर जाएगा तो ये बन जाएगा eight x raise to power one by two और प्लस सी। अब ये टैली करो कि ये आपका कौन सा ऑप्शन है और ये ऑप्शन मुझे यहीं पर दिख गया है, ये बी है। ये देखो एक बार मिला लो, two by five x raise to power five by two and so on, दिख गया। थोड़ा लंबा है एक नंबर के हिसाब से, बाकी मैं मुश्किल नहीं कहूँगी इस क्वेश्चन को।
अब आ जाएं क्वेश्चन नंबर एट पर, और इसका एक डायरेक्ट फॉर्मूला मैंने आपको बता रखा है। पहले स्टेटमेंट पढ़ो, ई की power x tangent inverse x plus one by one plus x square. मैंने फॉर्मूला बताया था कि अगर ऐसा कोई एक्सप्रेशन है आपके पास कि ई की पावर x की ब्रैकेट में फंक्शन भी है और डेरिवेटिव भी है, तो इसकी इंटीग्रेशन हो जाएगी ई की power x into f x plus में सी। तो ये तो टेंजेंट इनवर्स x function है और ये इसका डेरिवेटिव है, तो इसकी इंटीग्रेशन डायरेक्ट हो जाएगी e की power x into tangent inverse x plus में c डायरेक्ट। चलिए नाइन्थ पे आ जाइए। नाइन्थ भी बिल्कुल वर्बल है। माइनस पाई बाई टू, यहाँ मैं फिर से लिख देती हूँ, minus pi by two, two pi by two sine cube x की इंटीग्रेशन करनी है। आपके पास रिजल्ट होता है minus a to a f x d x का। अगर ये फंक्शन ओड हो तो आपकी इंटीग्रेशन जो है वो जीरो हो जाती है, और ये तो साइन क्यूब तो ओड फंक्शन है तो इंटीग्रेशन जीरो आ जाएगी। टेंथ यहाँ हिंदी मीडियम में दे रखा है, तो नेक्स्ट स्लाइड पर चलते हैं जो कि अपना इंग्लिश मीडियम में है। ये देखो, ये एक्चुअल में क्वेश्चन नंबर टेन है। The order of this differential equation, किसी भी डिफरेंशियल इक्वेशन का ऑर्डर उसका हाईएस्ट डेरिवेटिव होता है। इसमें मैक्सिमम तीन बार डिफरेंशियल डिफरेंशिएशन हो रही है, डी क्यूब आ रहा है, तो इसका ऑर्डर तीन हो जाएगा, जो कि बिल्कुल वर्बल क्वेश्चन है। इलेवेंथ पे आ जाओ। The number of arbitrary constants in particular solution of a differential equation of third order. अगर तीन ऑर्डर की कोई डिफरेंशियल इक्वेशन है तो उसके सॉल्यूशन में तीन ही आर्बिट्रेरी कांस्टेंट आने चाहिए, उसके सॉल्यूशन में तीन आर्बिट्रेरी कांस्टेंट आने चाहिए। आगे चलते हैं, ट्वेल्व पे आ जाओ। This function sine three x by x, x is not equal to zero, k x is equal to zero is continuous, then find the value of k. देखो भाई, जीरो पे वैल्यू के है, जीरो पे वैल्यू के है, अब आप निकाल दो जीरो पर इसकी लिमिट, ठीक है। तो limit x tends to zero sine तीन एक्स बटे एक्स, ये है ना फंक्शन, इसको क्या करो तीन से गुणा कर दो और तीन से भाग, मल्टीप्लाई एंड डिवाइड, ये पूरी लिमिट बन जाएगी वन, क्योंकि साइन एक्स बाई एक्स की लिमिट जब जीरो पे होती है तो वन हो जाता है, इंटू थ्री, ये तीन आ गया। अब क्योंकि ये फंक्शन कॉन्टीन्यूस है तो वैल्यू और लिमिट इक्वल होनी चाहिए, वैल्यू के आ रही है, लिमिट तीन आ रही है, तो के का आंसर कितना आ जाएगा, तीन आ जाएगा। आ, इसको इरेज करते हैं, नेक्स्ट पर चलते हैं। हर सेट में सेम ही क्वेश्चन डाल रखे हैं। थर्टींथ पे आ जाओ। Find the direction cosines of y axis. Y axis जो है एक्स के साथ जीरो एंगल बनाता है तो जीरो वन जीरो होंगे। अगर एक्स एक्सिस के डायरेक्शन कोसाइन पूछता तो वन जीरो जीरो आते, अगर जेड एक्सिस के पूछता तो जीरो जीरो वन आ जाते। फोर्टीन्थ पे आ जाओ। Probability of A intersection B निकालना है। अगर बी की प्रोबेबिलिटी जीरो पॉइंट एट है और ए बाई बी की जीरो पॉइंट फोर, अपना फॉर्मूला याद कर लो probability of A by B का।
Probability of A by B क्या होती है? Probability of A intersection B by probability of B. अब A by B 0.4 है, A intersection B आपने कैलकुलेट करनी है और B की प्रोबेबिलिटी 0.8 है, क्रॉस मल्टीप्लाई कर दो, आठ चौके बत्तीस, 0.32 आ जाएगी A intersection B की प्रोबेबिलिटी। आगे बढ़ूं, फिफ्टींथ पे आ जाओ। Two vectors having same magnitude are collinear. नहीं, ऐसा नहीं है। कॉलीनियर वेक्टर है तो उनकी डायरेक्शन भी या तो पैरेलल और सेम होनी चाहिए, या तो डायरेक्शन पैरेलल होनी चाहिए। भाई मैग्नीट्यूड के साथ साथ पैरेलल होना या सेम डायरेक्शन होना, एक ही लाइन पे होना ज़रूरी है। तो ये हमारा फॉल्स है फिफ्टींथ पार्ट। आगे बढ़ते हैं, अब देखते हैं question number 16। Let A and B are independent events and probability of A and B is equal to the sum. False है, बिल्कुल रॉन्ग है, ए यूनियन बी होता है वो। सत्रहवें पे आ जाओ। Let A and B be two events if probability of A by B is equal to probability of A then A is dash of B. ये अपना ncert में भी है ये क्वेश्चन, इसको एक बार हम थोड़ा सा यहाँ सॉल्व करेंगे। ये हमें कह रहा है कि probability of A by B probability of A के इक्वल है। Probability of A by B का फॉर्मूला लगा दो तो probability of A intersection B by probability of B is equal to probability of A. इसको इधर ले जाओ तो probability of A intersection B आ जाएगी probability of A multiplied by probability of B. इसका मतलब क्या है कि ये हमारे इंडिपेंडेंट इवेंट्स हैं, हमारे जो ए और बी हैं। तो जब ये कंडीशन आती है तो अपने इवेंट्स जो है वो इंडिपेंडेंट होते हैं। तो यहाँ हम कह सकते हैं कि A is dash of B का मतलब हो गया A is independent of B. Clear हो गया। अब आ जाता है इस पेज का लास्ट क्वेश्चन, वन मार्क में अभी दो रह जाएंगे जो अपने असर्शन रीजन होंगे। The projection vector of A on B, projection vector होता है A dot B by mod B, क्योंकि हम ए का बी पे ले रहे हैं तो ये ए है आपके सामने और ये बी है। डायरेक्ट अगर मैं डॉट प्रोडक्ट करती हूँ तो आई वाला आई से मल्टीप्लाई होगा, वन सेवन जा सेवन माइनस थ्री प्लस सात आठ छप्पन, और बी का मैग्नीट्यूड लेंगे तो सात का स्क्वायर उनचास, वन का स्क्वायर वन और आठ का चौंसठ, इसका अंडर रूट। सात में से तीन गए चार और छप्पन में चार जोड़ेंगे सिक्सटी, उनचास और एक पचास और ये वन हंड्रेड फोर्टीन, तो सिक्सटी बाय वन हंड्रेड फोर्टीन का अंडर रूट आपका प्रोजेक्शन आ जाएगा। अब हमारे दो क्वेश्चन रह जाते हैं असर्शन रीजन के, उसको डिटेल में समझाने की मुझे ज़रूरत नहीं, आपको पता है असर्शन रीजन में क्या करना है, तो बस डायरेक्ट क्वेश्चन नंबर 19 पर आ जाते हैं। ये आपका असर्शन है। Let L be the collection of all lines in a plane, एक प्लेन में जितनी भी लाइंस खींच सकते हो उनका नाम एल है।
R one is the relation on L की एल वन एल टू से रिलेटेड है अगर एल वन एल टू के परपेंडिकुलर है। तो ये कह रहा है कि ये एक सिमेट्रिक रिलेशन है। सिमेट्रिक का मतलब क्या होता है? सिमेट्रिक का मतलब होता है कि अगर ए बी से रिलेटेड है तो बी भी ए से रिलेटेड होना चाहिए। अब अगर एल वन एल टू से रिलेटेड है तो एल वन एल टू के परपेंडिकुलर होना चाहिए, और जब एल वन एल टू के परपेंडिकुलर है तो एल टू भी एल वन के परपेंडिकुलर होगा। तो यस इट्स ट्रू, हाँ ये रिलेशन सिमेट्रिक है। अच्छा जी, relation is said to be symmetric if A B belongs to R implies B A belongs to R, ये भी ट्रू है और इसका यूज यहाँ पे हो रहा है, तो करेक्ट आंसर ऑप्शन ए आ जाएगा। और जल्दी से लास्ट क्वेश्चन देखते हैं, 1 मार्क का ट्वेंटियथ है, vector form of the equation of this line. थोड़ा इसको बड़ा ही कर देती हूँ, अच्छे से आपको दिख जाएगा कि इसकी जो वेक्टर इक्वेशन है। अब मेरी बात सुन लो, ये लाइन जिन पॉइंट से पास कर रही है वो है, देखो ये ये लाइन को मैं थोड़ा अरेंज करना चाहूंगी। देखो एक बार यहाँ ये लिख रही है ना, इसको देखो, ये होना चाहिए x minus two by three, y minus one by two, और यहाँ z आगे होना चाहिए। तो जब मैं z को आगे लाऊंगी तो माइनस का साइन नीचे चला जाएगा। अब ये लाइन टू वन और थ्री से तो पास कर रही है, ये वेक्टर ए बनेगा और इसके डायरेक्शन रेशियो two three two one है। तो इसकी इक्वेशन ये होनी चाहिए two i plus j plus three k और three i plus two j plus k. बिल्कुल सही है, ट्रू है, ये बिल्कुल सही है, ट्रू है। Cartesian equation of a line passing through the point two one three and parallel to this line is. अब इस पे हमें थोड़ा सा ध्यान देना पड़ेगा, पहले वाला मेरा बिल्कुल ट्रू है। अब मेरी बात को ध्यान से सुनना कि इसमें से तो लाइन पास कर रही है तो वो बन गई x माइनस टू, बाय में देखेंगे क्या आएगा, y माइनस वन बाय में देखेंगे क्या आएगा, और z माइनस थ्री बाय में देखेंगे क्या आएगा। और हमारी लाइन इस लाइन के पैरेलल है, इस लाइन के पैरेलल है तो डायरेक्शन रेशियो होंगे वन टू और माइनस टू। लेकिन अब ये इक्वेशन दे रहा है ये वाली, इसको अरेंज करो, इसको साथ साथ अरेंज करो तो ये बनती है, देखो ध्यान देना, two x minus four y minus one three minus z. इसको x के आगे से टू हटाना है तो ऊपर भी टू से डिवाइड कर दो और नीचे भी, इसको नहीं छेड़ेंगे और इसको ऊपर माइनस वन से मल्टीप्लाई कर देंगे या डिवाइड कर देंगे और नीचे भी। तो ये देखो ये बन जाएगा x माइनस दो बटे दो y minus one by one और ये बन जाएगा z minus three by minus one. तो ये तो फॉल्स है, ये फॉल्स है क्योंकि ये आ रही है हमारी इक्वेशन। आ रही है मेरी बात समझ में? जो इक्वेशन जो ये दे रहा है वो तो ये दे रहा है और मेरी आ रही है ये, समझ रहे हो कि टू वन ब्लू कलर लूँ मैं तो टू वन थ्री से जो लाइन पास कर रही है और जो इस वाले के पैरेलल है तो वो ये बनेगी, जबकि ये आंसर में इसको दे रहा है तो ये फॉल्स है। तो ए यानी असर्शन ट्रू है, रीजन फॉल्स है, तो आपका आंसर कौन सा होना चाहिए, ऑप्शन सी आपका बीसवें का करेक्ट होना चाहिए। और अब जल्दी से सेक्शन बी पर आ जाते हैं। बहुत ही आसान सा सेक्शन है, इस तरह के क्वेश्चन पहले भी कर चुकी हूँ मैं, तो बहुत ज़्यादा टाइम मैं नहीं लगाऊंगी। ट्वेंटी फर्स्ट क्वेश्चन ही देखो, check the injectivity of the function f from R minus zero to R minus zero, यानी डोमेन में भी जीरो नहीं है, को डोमेन में भी, और फंक्शन है वन बाई एक्स। आपने बताना है वन वन और ऑन टू है या नहीं है। तो हमने मान लिया कि एक्स वन और एक्स टू कोई दो एलिमेंट्स हैं जो आर माइनस जीरो को बिलोंग कर रहे हैं, तो एक्स वन और एक्स टू दोनों ही नॉन जीरो हैं, और हमने मान लिया कि जो एक्स वन की इमेज है वो एक्स टू की इमेज के इक्वल है, यानी one by x one one by x two के इक्वल है, इसका मतलब एक्स वन एक्स टू के इक्वल है for all values of x one x two, तो फंक्शन वन वन हो जाएगा। ऑन टू के लिए क्या करते हैं कि हम को डोमेन का एक एलिमेंट लेते हैं कि let y belongs to R minus zero, यानी कि को डोमेन में इस तरह बिलोंग कर रहा है कि एफ ऑफ एक्स वाई के इक्वल है, तो यानी वन बाई एक्स वाई के इक्वल है, क्रॉस मल्टीप्लाई कर दो, वन बाई वाई एक्स के इक्वल हो जाएगा। समझ में आ रही है बात? अब वाई नॉन जीरो है, अब वाई नॉन जीरो है, सुन लो मेरी बात, वाई इसको बिलोंग कर रहा है और वाई, क्योंकि जो वाई है <clears throat> वाई जो है वो नॉन जीरो है, इसका मतलब जो है वन बाय वाई हमारे आर माइनस जीरो को बिलोंग कर गया। वन बाय वाई किसके बराबर है, एक्स के, यानी जो मेरा y की जो मैंने प्री इमेज x सपोज की थी वो pre image r minus zero को यानी मेरे डोमेन को बिलोंग कर गई। तो मैंने को डोमेन में जितने भी y लिए उनकी प्री इमेज मेरे डोमेन में आ गई, इसका मतलब मेरा फंक्शन ऑन टू भी हो जाएगा। तो बहुत ही आसान सा था। इसी की इंटरनल चॉइस में एक अपना इनवर्स फंक्शन का दे रखा है, tangent inverse two cos two sine inverse one by two, तो tangent inverse two cos bracket में टू और साइन की वैल्यू वन बाय टू होती है तीस डिग्री पे, तीस का मतलब होता है पाई बाय सिक्स। अब ये हो गया दो तिया छः, आगे सॉल्व करो तो टेंजेंट इनवर्स टू कॉस ये हो गया पाई बाय थ्री, और two cos pi by three का मतलब हो गया साठ, और कॉस की सिक्सटी पर वैल्यू होती है वन बाय टू, दो से दो कट गया, टेंजेंट इनवर्स वन कितने पर आ जाएगा, फोर्टी फाइव आ जाएगा हमारा राइट आंसर।
ट्वेंटी थर्ड देख लो, construct a three by two order matrix whose elements are given by this. अब थ्री बाय टू ऑर्डर का जो मैट्रिक्स बनेगा वो बनेगा A one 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 two two one two two और भैया थ्री वन और थ्री टू, छः एलिमेंट चाहिए, इसमें से उठाने हैं वो छः एलिमेंट। तो इसको वन वन रख दो, वन वन रखोगे तो one by two into one plus two का होल स्क्वायर, एक दो ही कराऊंगी, सारे नहीं कराऊंगी मैं, तीन का स्क्वायर नौ, यानी कि ये तो आ जाएगा नाइन बाय टू, ठीक हो गया। अब वन टू चाहिए, वन टू चाहिए तो अंदर आई की जगह एक रख दो, जे की जगह दो, दो दूनी हो जाएगा चार, चार और एक पाँच, पाँच का स्क्वायर पच्चीस, तो ये वैल्यू आ जाएगी आपकी पच्चीस बटे दो। तो इस तरह से आप अपनी सारी वैल्यूज़ निकाल लीजिएगा। इस पर अब मैं टाइम नहीं लगाऊंगी, मैं आंसर बता देती हूँ। यहाँ आठ आएगा, यहाँ अठारह आएगा, यहाँ ट्वेंटी फाइव बाई टू आएगा और यहाँ फोर्टी नाइन बाई टू आ जाएगा। तो ये बहुत ही सिंपल सा आपका क्वेश्चन था। आगे चलते हैं, कॉन्टिन्यूटी पर आ जाते हैं। ट्वेंटी थर्ड है कॉन्टिन्यूटी का। If find the value of k if the function is continuous at x is equal to three, ठीक है। तो x is equal to three पे जब हम बात करते हैं लिमिट की, तो limit x tends to three f x ले लो। ये उल्टा है, ये स्टेटमेंट पहले वाले की तरह फिर से उल्टी है। X square minus nine by x minus three, ये हो जाएगा limit x tends to three, ऊपर वाले के टुकड़े कर दो, x plus three x minus three, ये कैंसिल, तो ये आ गया तीन और तीन छः, तो लिमिट आ गई। और जब x three नहीं है तो फंक्शन k है। अब लिमिट और वैल्यू, ये देखो भाई ये बिल्कुल उल्टा है, ये फंक्शन मेरे हिसाब से बिल्कुल गलत दे रहा है। यहाँ आपने लेना है x is not equal to three, यहाँ आपने लेना है x is equal to three, है ना, क्योंकि वैल्यू जब हम तीन पे निकालेंगे तो हम इसको देखेंगे तो वो k आएगी, और कॉन्टिन्यूटी की वजह से लिमिट और वैल्यू इक्वल होनी चाहिए, तो k की वैल्यू कितनी आ जाएगी, सिक्स आ जाएगी। ऐसी ही मिस्टेक थर्ड सेट में भी थी। अब आ जाओ क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर पर। Verify that this function is a solution of this differential equation. Function ले लो, y है e की power minus three x, y dash और y डबल डैश हमने निकालना है, तो y डैश हो गया e की power minus three x into minus three, है ना, ये हो गया माइनस थ्री ई की पावर माइनस थ्री एक्स। अब y डबल डैश निकाल दो, माइनस थ्री तो पहले से है, फिर डिफ्रेंशिएट करोगे तो e की power minus three x into minus three, दोनों माइनस थ्री को मल्टीप्लाई करोगे तो नाइन इंटू ई की पावर माइनस थ्री एक्स। अब यहाँ पर इन वैल्यूज को आप पुट कर दो, यहाँ पर ये है y double dash plus y dash minus six y is equal to zero. Y double dash की जगह रख दो नाइन ई की power minus three x, y dash की जगह रख दो माइनस थ्री ई की पावर माइनस थ्री एक्स, y की जगह रख दो सिक्स ई की पावर माइनस थ्री एक्स, इनसे ये कट जाएगा और zero is equal to zero आ जाएगा। कई बार ऐसे पुट करके भी हमें सॉल्यूशन चेक करना पड़ता है।
और इसी में इंटरनल चॉइस दे रखी है और इंटरनल चॉइस में इसने दो अलग अलग क्वेश्चन दे दिए, हिंदी मीडियम में अलग दे दिया है और इंग्लिश में अलग दे दिया है। मैं दोनों बता देती हूँ आपको। पहले हिंदी मीडियम वाला देखेंगे। D y by d x is equal to x plus one by two minus y. Two minus y को लेफ्ट में ले जाओ और डी एक्स को राइट में और इंटीग्रेट कर दो। तो टू की इंटीग्रेशन होगी नहीं, वन होगा तो two y minus y square by two, x की हो जाएगी x square by two, one की एक्स और प्लस सी, ये आपका जनरल सॉल्यूशन आ जाएगा। ठीक है, अब इसको सॉल्व करते हैं जो इंग्लिश मीडियम में दिया गया है। तो मेरी बात सुनो ध्यान से, इसमें है बीच में प्लस का साइन, तो इसको मैं उधर ले जाऊंगी तो माइनस हो जाएगा और इनके अंडर रूट को मैं अलग अलग कर देती हूँ। अब one by one minus y square का अंडर रूट नीचे ले आओ डी वाई के साथ, और one by one minus x square का अंडर रूट उधर ले जाओ, दोनों तरफ कर दो इंटीग्रेट। ये फॉर्मूला है साइन इनवर्स वाई का, ये है साइन इनवर्स एक्स का प्लस सी। चाहो तो इस साइन इनवर्स एक्स को आप इस तरफ ला सकते हो और इक्वल टू में सी रख सकते हो। इसमें आप देख सकते हो कि इंटरनल चॉइस में दोनों में अलग गलत मतलब अलग अलग सवाल दे दिया, ये बाय मिस्टेक हो गया है। अगर फाइनल पेपर में ऐसी कोई मिस्टेक होती है तो भी आपने क्वेश्चन सारे करके आने हैं, कोई मिसप्रिंट होती है तो उसकी जिम्मेदारी बोर्ड की होती है, फिर आपको उस क्वेश्चन के पूरे मार्क्स मिलते हैं, चाहे वो आपने रॉन्ग ही कर रखा हो, लेकिन अगर नहीं कर रखा है तो नंबर नहीं मिलेंगे। और सेकंड सेक्शन का, बी सेक्शन का last question, two balls are drawn at random with replacement, with replacement यानी पहले निकाली, देखी, वापस रख दी, from a bag that contains ten black and eight red balls, यानी अट्ठारह बॉल है हमारे पास। Find the probability that first ball is black and second is red. तो हम बिल्कुल डायरेक्ट इसको करेंगे, दो ही मिनट का अपना क्वेश्चन है, कुछ डिटेलिंग है वो आप लिख लेना। Let B be the event that first ball is black and second ball is red. दोनों की दोनों एक दूसरे पर डिपेंड नहीं कर रही हैं, इंडिपेंडेंट हैं, तो probability of black into probability of red आ जाएगा। इंडिपेंडेंट का क्वेश्चन वन मार्क में इसी सेट में आया भी है। अब ब्लैक बॉल की प्रोबेबिलिटी कितनी हो जाएगी, टोटल बॉल है अट्ठारह और ब्लैक है दस, तो ये हो जाएगी अपनी टेन बाई एटीन और रेड की हो जाएगी एट बाई एटीन। तो टू फाइव जा, टू नाइन जा, टू फोर जा और टू नाइन जा और ट्वेंटी बाई एट्टी वन आपका आंसर आ जाएगा। बेहद आसान सा है, लेकिन थोड़ा सा आप लिखाना। Total balls eighteen, black balls ten, red balls eight. Let B be the event of getting black ball, let R be the event of getting red ball. और because the events are independent, थोड़ा सा मैं इसको नीचे करके यहाँ ऊपर लिख देती हूँ कि because these events are independent, है ना, दो नंबर का है तो ये आ जाएगा और इस तरह से हम इसको सॉल्व कर देंगे। तो आज इतना ही, Section A और बी सी बहुत जल्द मैं लेकर आऊँगी आपके लिए। चैनल पर बने रहें, मटेरियल बहुत ज़्यादा है, आपको पढ़ना है सारा, तैयारी करें। बेस्ट विशेज़ मेरी तरफ से और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you.